Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको इस वीडियो में एक गुड न्यूज़ के बारे में बताने वाला हूं। NTA ने government मैसेजिंग ऐप, जो Sandes app है, उसमें पार्टिसिपेट कर लिया है। इस Sandes app के जरिए NTA डायरेक्टली आपको मैसेज भेजेगा। आपके पास NTA से समय समय पर मैसेज आएंगे। जैसे आपने नीट का फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो वो अनकम्प्लीट है तो कंप्लीट करने के लिए मैसेज समय समय पर आएगा। fees पे नहीं की है तो fees पे करने के लिए आपके पास रिमाइंडर आएगा। फोटो और सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग में कोई कमी हो गई तो उसका मैसेज आएगा। एडमिट कार्ड अपलोड होते ही आपके पास मैसेज आ जाएगा। रिजल्ट का मैसेज आएगा। एमसीसी के भी मैसेज आएंगे इसमें। यानी कि ये Sandes app अभी से लेकर के admission तक आपकी हेल्प करेगी। मैं आपको इसके बारे में प्रैक्टिकली डेमो देकर बताऊंगा और NTA से आए हुए मैसेज के बारे में भी बताऊंगा कि इस प्रकार से ये मैसेज आते हैं आपके पास। तो ये बहुत ही अच्छी खुशी की बात है और आपके लिए ये ऐप बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। बहुत ही अच्छा सिस्टम है। तो आपको इसको यूज कैसे करना है, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इसको Download कैसे करेंगे, NTA से मैसेज कैसे रिसीव होते हैं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो मैं आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पर लेकर के चलता हूं। सबसे पहले हम इस ऐप को Download करेंगे और उसके बाद में मैसेज कैसे आते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो आपने वही मोबाइल यूज करना है जिससे आप NTA का फॉर्म फिल करेंगे, यानी कि जो Sandes app है उसी मोबाइल से हम यूज करेंगे जिससे हम NTA का नीट का फॉर्म अप्लाई करेंगे। वही मोबाइल यूज करना है, उसी पर ओटीपी आएगा। तो सबसे पहले हम मोबाइल के प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में संदेश टाइप करेंगे। यहाँ पर संदेश की स्पेलिंग SANDES है और Sandes app टाइप करने के बाद हमारे पास में इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ हम इसको Download और इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ओपन का ऑप्शन आएगा और ओपन के ऑप्शन पर क्लिक करके हम इस ऐप को ओपन कर लेंगे। तो जैसे ही ऐप को ओपन करेंगे, जो फाइव प्रकार की परमिशनें बाकी सारी ऐप लेते हैं, इस प्रकार से ये भी हमें इसमें फाइव परमिशंस देनी है इसमें। तो संदेश परमिशंस पर हमने ओके करना है और यहाँ वाइल यूजिंग दी ऐप पर क्लिक करके यहाँ पर हमें इसको परमिशन देना है। इसके बाद कॉन्टैक्ट्स की परमिशन अलाउ कर देनी है, फ़ोन कॉल्स की अलाउ करनी है, इसके बाद में मीडिया ऑन योर डिवाइस की अलाउ करनी है। तो इस प्रकार से ये जो परमिशन ले रहे हैं Sandes app, ये हम परमिशन इनको दे देंगे। सारी परमिशन देने के बाद यहाँ पर वही मोबाइल नंबर फिल करेंगे। ध्यान से सुनना, यहाँ पर वही मोबाइल नंबर फिल करेंगे जो हम NTA नीट का application form फिल करते समय देंगे, वही मोबाइल नंबर यहाँ हम यूज करेंगे। तो यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर फिल करना है। तो जैसे ही मोबाइल नंबर फिल करेंगे, ओटीपी आएगा उसी मोबाइल पर वेरिफिकेशन के लिए। वही ओटीपी यहाँ पर हमने ड्रॉप कर देना है, यहाँ पर ओटीपी डाल देना है। तो जैसे ही हम ओटीपी यहाँ पर डालेंगे, हमारे पास इस प्रकार का ऑप्शन आएगा प्रोफाइल क्रिएट करने के लिए। तो इसमें प्रोफाइल में हम अपने प्रोफाइल पिक्चर भी दे सकते हैं। अगर आप प्रोफाइल पिक्चर नहीं देना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, ऐसे ही छोड़ दें। अगर प्रोफाइल पिक्चर देना चाहते हैं तो यहाँ पर एक एडिट का ऑप्शन है, पेंसिल का निशान है, इस पर क्लिक करना है आपको। और मोबाइल की लोकेशन में जहाँ भी फ़ोटो रखी हुई है वहाँ से आप ये फ़ोटो ले सकते हैं, यहाँ पर प्रोफाइल पिक्चर डाल सकते हैं, नहीं भी डालें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर आपको फुल नेम देना है। फुल नेम मतलब जो भी आपका नाम है, जिस नाम से आप नीट का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, वो नाम यहाँ पर आपको देना है। इसके बाद में यहाँ पर जेंडर फिल करना है, जेंडर सेलेक्ट करना है और जेंडर सेलेक्ट करने के बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ये आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी है यहाँ पर। तो जैसे ही प्रोफाइल क्रिएट हो चुकी है, अब आपके लिए यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे। एक तो आप ये जो कॉन्टैक्ट हैं आपके, ये इसको आप सिंक्रो सिंक्रोनाइज करना चाह रहे हैं क्या, तो इसमें नीचे क्लिक कर दें। अगर इसको नहीं सिंक्रोनाइज करना चाह रहे हैं तो स्किप पर क्लिक कर दें। तो जैसे ही आप स्किप पर क्लिक करेंगे, आगे ये प्रोसीड हो जाएगा। अगर इसको सिंक्रोनाइज करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपके कॉन्टैक्ट इस Sandes app में आ जाएंगे। तो आप बाकी किसी को भी संदेश भेजना चाहते हैं, मैसेज करना चाहते हैं, आपके कॉन्टैक्ट में सेव हैं तो उनको भी कर सकते हैं। बाकी NTA के साथ तो आपका इसमें कॉन्टैक्ट हो ही जाएगा, ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है इसमें। इसके अलावा NTA के अलावा बाकी सारी एजेंसीज हैं, जैसे किसी ने जेईई मेन का फॉर्म भर रखा है, सीबीएसई का कोई फॉर्म भरा हुआ है और वो इस संदेश के ऐप को यूज कर रहे हैं, तो वो सारे मैसेज इस Sandes app में आ जाएंगे जो इस मोबाइल के साथ में जुड़े हुए हैं। तो ये सबसे अच्छी बात है इसमें। अब हम इसमें एक फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो फॉर्म अप्लाई करने के बाद वो कैसे मैसेज आता है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूं। तो जैसे कि मैंने नीट का application form अप्लाई किया है और ये application form अभी इनकम्प्लीट ही है, लेकिन यहाँ पर मैंने registration कर दिया है और उसी मोबाइल से registration किया है जिस मोबाइल से ये Sandes app में registration किया है, उसी से नीट का फॉर्म अप्लाई किया है। तो जैसे ही मैं अप्लाई किया है, मैंने registration कर दिया है, तो इस प्रकार का मैसेज इस ऐप में आ गया है। NTA की तरफ से ये ऐप में मैसेज आ गया है। इस मैसेज को हम देख लेते हैं, इसमें क्या लिखा है। तो इसमें वही लिखा है, हमारा नाम लिखा है और इसमें एप्लीकेशन नंबर आए हैं और इसमें कंप्लीट कौन सा स्टेप हुआ है वो आया है और इसके बाद में application form और अपलोड डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर इनकम्प्लीट दिखा रहा है और इसमें एग्जामिनेशन fees पेमेंट को भी इनकम्प्लीट दिखा रहा है और ये है मैसेज दे रहा है कि आप रिमेनिंग पार्ट है जो application form का वो कंप्लीट करें, वो अभी तक कंप्लीट नहीं है। तो इस प्रकार का ये मैसेज समय समय पर आता रहेगा। ये एक ब्रॉडकास्ट यूजर है, यानी कि NTA आपको ही मैसेज भेजेगा, आप इसको यहाँ पर मैसेज नहीं भेज सकते। अगर आपने NTA को कोई मैसेज वगैरह भेजना है तो फिर आप मेल के थ्रू ही भेज सकते हैं। यहाँ से आप इस मैसेज, यहाँ पर इस Sandes app से मैसेज नहीं भेज सकते हैं क्योंकि ये NTA ने अलाउ नहीं किया है। इसमें सिर्फ NTA से ही आपके पास ब्रॉडकास्ट मैसेज आएंगे, जो भी आपके फॉर्म में कमी होगी या जो भी होगा। अब इसमें नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, चैट का ऑप्शन है, कॉन्टैक्ट्स का है, ग्रुप्स का है, अकाउंट्स का है। चैट में आपके पास मैसेज आते रहेंगे और इसमें कॉन्टैक्ट्स में आप किसी भी कॉन्टैक्ट्स को यहाँ से आप मैसेज फिल कर सकते हैं, भेज सकते हैं। ग्रुप भी बना सकते हैं, जैसे व्हाट्सएप ग्रुप होता है वैसे यहाँ ग्रुपिंग भी कर सकते हैं। और अकाउंट में आपके अकाउंट की प्रोफाइल वगैरह और उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है। तो इस प्रकार से आप इसको यूज कर सकते हैं Sandes app को। तो ये आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस प्रकार से आप इस ऐप का फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप मोबाइल यूज़ नहीं करते हैं तो पेरेंट्स को बोल दीजिए, वो समय समय पर आपको जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको बता देंगे। उनके मोबाइल में आप इसको यूज कर सकते हैं, तो आपकी सारी टेंशन दूर हो जाएंगी। आपके फॉर्म में क्या प्रॉब्लम आई है, आपको कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई है, कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, या फिर इसकी कोई update है NTA की, तो वो आपको समय समय पर मिलती रहेगी। और सबसे अच्छी चीज़ है कि ये आपको बाद में भी एमसीसी की counseling के टाइम में भी इसके बारे में आपको update मिलती रहेगी। तो ये एक जानकारी थी, मैं सोचता हूँ आपके लिए काफ़ी अच्छी जानकारी साबित होगी है। तो मिलेंगे नई update के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।